Hey guys, good morning, welcome to the another day that is triple one. So सबसे पहले आज मैं सुबह उठ के हो चुकी हूँ रेडी और उसके बाद आज मैंने मंगवा लिया है अपना ब्लिंकिट से सामान, क्योंकि काफ़ी दिन हो गए थे डिस्टर्बेंस चल रही थी। मैंने आपको बताया था ये वीक जाएगा काफ़ी डिस्टर्बेंस में, तो कोई नहीं, कभी कभी डिस्टर्बेंस होती है लाइफ में, कुछ चीज़ें इंपॉर्टेंट होती हैं जो आपको करनी ही पड़ती है, जैसे कुछ फंक्शंस हो गई फैमिली के, वो सबकी लाइफ में होता है, तो कोई बात नहीं, अब उसको बैलेंस करेंगे। तो ये सुबह सुबह मैंने सामान में मंगवाया था, जैसे मटर थी, मटर ख़त्म हो गई थी जो कि राइस में बहुत ज़्यादा कॉमनली यूज़ होंगी, चाय पत्ती ख़त्म हो गई थी और स्प्राउट्स भी मैंने मंगवा लिए थे। वैसे तो मैं इन्हें बना लेती हूँ, लेकिन आज जो है क्योंकि भूख सी लगी थी और कुछ इतना था नहीं, प्याज वगैरह भी ख़त्म हो गए थे, तो मैंने ये सारा सामान, दूध वगैरह सब कुछ ब्लिंकिट से ही मंगवा लिया था आज सुबह सुबह। और नहा के रेडी होने के बाद फिर मैंने सोचा सबसे पहले शुरुआत करते हैं अपनी चाय से। आज चाय ले रही हूँ, वैसे आपको पता है मैं जनरली चाय नहीं पीती हूँ सुबह, मतलब कम ही लेती हूँ चाय, और नहाने से पहले तो कभी नहीं लेती, तो नहा के ही बनाती हूँ हमेशा चाय मैं। यहाँ पर मैंने बनाई चाय और उसके साथ लिए रस। तो यहाँ पर मैंने चाय और रस खाने के बाद अपना पढ़ाई स्टार्ट कर दी और पढ़ाई में अब हम करेंगे अपनी बची हुई क्लासेस को कंप्लीट। तो क्लासेस हमारे पास डेली आती थी फिज़िक्स की, केमिस्ट्री की, बायोलॉजी की, जो कि आपके पास यूँ लगा लीजिए एंगेजमेंट वाले दिन की बची हुई है, प्रियंका वाले डे की, और उसके बाद शादी वाले दो दिन वेस्ट हो गए। और आज से नया टाइम टेबल अपडेट हुआ है जिसमें क्या है, फिज़िक्स की क्लास सैटरडे भी होगी। तो यानी कि फ़िज़िक्स की क्लासेस जो है ज़्यादा सबसे ज़्यादा मिसिंग है कि चार क्लासेस पेंडिंग हैं। तो आज मैं क्या कर रही हूँ, सबसे पहले फ़िज़िक्स को ही उठा रही हूँ क्योंकि ये मेरा खुद का सब्जेक्ट भी है, तो इसी को ट्राई करेंगे आज जल्दी से करने की। तो यहाँ पर जो है मैंने अपनी फ़िज़िक्स की क्लासेस लेनी शुरू कर दी। तो यहाँ पर मैंने जो फिज़िक्स की क्लास ली है उसमें सर ने टॉपिक स्टार्ट करवाया हुआ था हीट वाला जो टॉपिक है हमारा, सेवन्थ यूनिट है ये, इलेवेंथ क्लास जो है आपके पास उसमें सेवन्थ यूनिट है और उसमें काफ़ी सारे चैप्टर्स आपको याद हो तो सेवन्थ यूनिट जो है उसमें बहुत ज़्यादा चैप्टर्स आते हैं। चैप्टर्स इन द सेंस जो यूनिट के अंदर पार्ट्स होते हैं। तो मैंने क्योंकि प्रदीप दिनेश इन बुक से पढ़ा है तो मुझे चैप्टर्स की फॉर्म में याद रहता है। एनसीईआरटी को मैंने नहीं पढ़ा, मतलब उसमें सिर्फ टॉपिक्स वगैरह देखते थे, लेकिन डीपली पढ़ना होता था तो अपनी रेफरेंस से ही पढ़ते थे। तो यहाँ पर जो है मैंने हीट में जो है सर ने बताया बेसिक था कॉन्सेप्ट, पहले तो एक लैंड ब्रिज सी ब्रिज वाला कॉन्सेप्ट होगा जो कि नाइन्थ क्लास से शुरू हो जाता है और जो कि बहुत ही इंपॉर्टेंट रहता है, उसके क्वेश्चंस बहुत बनते हैं। क्योंकि नेचुरल साइंस में क्या होता है, आपके पास जो सब्जेक्ट है ना ये ये बहुत छोटे से छोटे लेवल के क्वेश्चंस पूछता है और बड़े से बड़े लेवल के क्वेश्चंस पूछता है। dsssb मैंने ये देखा है। ये मत सोचो कि बिल्कुल छोटी चीज़ है, छोटी चीज़ों पे ही आप फंसते हो क्योंकि आपका दिमाग वहाँ पे स्ट्राइक नहीं कर पाता है। मैंने ये खुद देखा है, पेपर को देखा है तब मेरे को पता है कि वहाँ पर आपका माइंड बिल्कुल स्ट्राइक नहीं करता, तो इन क्वेश्चंस को आप छोड़ नहीं सकते। नाइन्थ की जो बुक है ना आपके पास, वो बिल्कुल टिप्स पे होनी चाहिए। नाइन्थ वाली जो है सबसे ज़्यादा बेस को कवर करती है। उसके बाद जो है इलेवन ट्वेल्थ पे चलना चाहिए। तो यहाँ पर सर ने ये क्वेश्चंस बताए थे, मतलब क्वेश्चन इन द सेंस कि जैसे आपके पास ये पोर्ट वाले भी होते हैं, एक पोरस की भाई हीट का कहाँ से कहाँ ट्रांसफ़र होता है और मेथड कौन कौन से होते हैं, कंडक्शन है, कन्वेक्शन है, आपके पास रेडिएशन है, इनके बेसिकली एग्जाम्पल जो कि इलेवेंथ क्लास में आ जाते हैं। फिर वहाँ पर आपको बेसिक पढ़ाया जाता है नाइन्थ क्लास तक। तो यहाँ पर सारा जो है मैंने अपना हीट का कवर किया। इसमें अभी जो है चार क्लासेस थी, तो यहाँ पर मैंने ले ली दो क्लासेस। फिर मुझे जो है भूख लग गई थी, तो मैंने सोचा मस्क मेलन खा लेते हैं, क्योंकि ये मैं कल लेके आई थी और मस्क मेलन इतने मीठे आए हुए हैं। दिल्ली दिल्ली में तो हैं ही, अब बाकी पता नहीं मुझे बाकी जगह का। तो यहाँ पर आए हुए हैं तो मैं ले आई थी। यहाँ पे मैं दो लेके आई थी, एक तो मैंने जो है कल ही खा लिया था आते ही, और एक जो है मैंने आज के लिए रखा था कि आज मैं सुबह सुबह खाऊंगी। तो पहले उसको कट करके और उसी को खाना शुरू करते हैं, क्योंकि ये क्लासेस जो है ना अभी लेंदी हैं क्लासेस, और फिज़िक्स जो है न्यूमेरिकल को भी कवर करता है, तो थोड़ा सा ना लेंदी हो जाती है क्लासेस। फिज़िक्स की भी लेंदी हो जाती है, केमिस्ट्री की भी लेंदी हो जाती है, ऐसी कोई बात नहीं, केमिस्ट्री की तो बहुत लेंदी हो जाती है क्लासेस, तो कोई नहीं, कवर करते हैं आराम से। तो यहाँ पर देखो मस्क मेलन मैंने कट कर लिया। वैसे तो मुझे ये देखो अच्छे से कट करना था, जैसे इसके पीसेस बनाए ना तो स्लाइसेस के साथ में ऊपर से इसका जो कवर है वो भी हटाना था, लेकिन इतना टाइम नहीं था, तो मैंने सोचा टाइम वेस्ट करने का बिल्कुल टाइम नहीं है, तो जल्दी से इसको हटा लेते हैं। तो फिर मैंने ये खा लिया और उसके बाद जो है मैंने अपना बची हुई क्लास की, वो थोड़ी क्लास रहती थी, दो क्लास पूरी कर ली थी मैंने, तो कुछ थोड़ा बहुत ही रहता था। फिर मैंने सोचा कि टाइम हो गया, पहले एक बार खाना बना लेते हैं, बाकी क्लास जो है मैं रात को आके कर लूँगी दो। तो यहाँ पर मैंने खाना बनाया, छः बजे का टाइम हो गया था, क्योंकि मैं खाना भी टाइम से ही खा रही हूँ अब, मैंने आपको बताया था। और खाना आज मैंने दोपहर को खाया नहीं था, सीधा क्लासेस पे, और बाकी जो है कपड़े वगैरह वॉश करने थे, काफ़ी काम से थे आज, क्योंकि आप घर से निकलते हो तो उसके बाद काफ़ी काम बढ़ जाते हो जहाँ आप रहते हो, आपको पता होगा उस चीज़ का। तो कुछ साफ़ सफाई वगैरह थोड़ी मैंने कर ली थी, अपना जो बुक्स वगैरह थी वो सब अरेंज कर लिया था। तो ये डिनर बनाया मैंने। ये देखो चॉपर की बहुत हेल्प हो गई है मेरे साथ। तो यहाँ पे दो रोटी मैंने अपने लिए बनाई, एक रोटी एक्स्ट्रा बना ली थी, क्योंकि आटा दो रोटी का प्रॉपर लगता भी नहीं, और वहाँ डॉगी मिल जाते हैं यूनिवर्सिटी में, तो उनको जो है डाल दूँगी। तो यहाँ पर जो है मैंने अपना खाना खा लिया था। डिनर करने के बाद मैं निकली यूनिवर्सिटी के लिए, क्योंकि यहाँ पे मुझे घूमने जाना ही जाना है शाम को, सुबह मुझसे नहीं हो पा रहा है तो शाम को चलेंगे, कि थोड़ा बहुत आपकी हेल्थ भी ठीक रहे, नहीं तो वेट जो है गेन हो ही जाता है। तो इसीलिए यहाँ पे मैं चली गई थी। ये देखो टाइम हो गया है अराउंड साढ़े सात का। तो यहाँ पर बैठ के मैंने अपने लिए कॉफ़ी, और उधर कोई इवेंट चला हुआ था, कलाकृति वगैरह बच्चों का चलता रहता है, तो आज उधर थे सारे बच्चे। उसके बाद जो है मैंने यहाँ पे, मैं यहाँ आज कैंटीन के पास बैठ गई थी, अमूल वाला जो स्टॉल है उसके पास। तो ये देखो ये तो रिफोवो का था, उसका था रेडी कैफ़े था, यहाँ अमूल था, अमूल वाला बंद हो चुका था, तो मैं यहाँ बैठ गई थी आज। उसके बाद ये मंकी रास्ते में इतने सारे, तो मेरे को यहाँ थोड़ा करना पड़ा वेट, और उसके बाद मैं आई, क्योंकि कोई ना कोई मिलता है जब ये आती हूँ, ऐसे मंकीज़ के पास से अकेले तो नहीं आ सकते भाई, डर लगता है। वैसे ये काटते नहीं है, पर कई बार भरोसा नहीं होता इनका।
तो यहाँ पर आने के बाद फिर से मैंने अपनी क्लासेस लेना शुरू कर दिया। तो यहाँ पर आज मेरी जो क्लास है फिज़िक्स की वो कंप्लीट कर ली है मैंने, अब बची है बायो और केमिस्ट्री। तो कल है संडे, यानी कि आज ही संडे है, पौने एक का टाइम हो गया है, इसी में वॉइस ओवर कर रही हूँ। तो कल जो है संडे है, आज सॉरी आज संडे है, तो आज क्या करेंगे, आज सुबह कॉलेज ही जाएंगे और कॉलेज जाके वहाँ से ज़्यादा आउटपुट निकालेंगे डे की, क्योंकि वहाँ पर मैं सो भी नहीं पाऊँगी और ज़्यादा रेस्ट भी नहीं हो पाएगा, स्टडी अच्छी हो जाती है वहाँ पर। तो वहाँ पर अपना जो है काफ़ी क्लासेस लेने की कोशिश करूँगी कि केमिस्ट्री का और जो बायोलॉजी है उनको कवर अप करूँ। एक आप रूटीन को जिसको फॉलो करते हो ना, तो उस पर आपका ज़्यादा बेटर होता है कि वहाँ पे, वहाँ जाने के नाम से मैं सुबह जल्दी चली जाऊँगी। अगर मैं रूम पे रही तो रूम पे फिर भी आप थोड़ा बहुत टाइम टेबल आपका इधर उधर हो जाता है, आप कुछ खाने का मन करता है आपका बीच बीच में, वहाँ नहीं करेगा। तो इसीलिए मैं जो है संडे को कल वहीं जाऊँगी और वहीं जाके पढ़ाई करूँगी। आज मैं गई नहीं थी, वैसे सैटरडे संडे ऑफ ही होता है, मैंने आपको बता रखा, वो आपकी मर्ज़ी है। तो अभी सिर्फ आज वही काम करूँगी, अपनी क्लासेस को बैलेंस करूँगी, पीएचडी का काम करूँगी कल से मंडे से यानी कि। तो आज के लिए इतना ही। अगर आपको कोई भी डाउट हो, कोई भी क्वेरी हो तो आप मुझसे पूछ सकते हो। फिज़िक्स हो गई है बैलेंस, अब रह गई है बायो और केमिस्ट्री, उसे भी कर लेंगे। तो कभी-कभी डिस्टर्बेंसेज आ जाती है लाइफ में, तो उससे घबराना नहीं चाहिए और ना ही ज़्यादा पैनिक होना चाहिए। मैं कभी पैनिक नहीं होती, मैं पढ़ाई को लेके मुझे ये लगता है मैं कर सकती हूँ। तो आपको भी यही कहूँगी, कभी पैनिक नहीं होना, बहुत अच्छे से सुपर्ब तरीके से आराम से अपना काम करो। आपका काम है मेहनत करना, बस अपने काम को कभी भी ये मत करो कि भाई उसे टालो मत कि करना है तो अब नहीं हो पाया कोई बात नहीं, एक दो दिन बाद हो जाएगा। फंक्शंस भी ज़रूरी हैं, ये भी आपके पास आपको पता है टाइम दोबारा नहीं आता। तो मैं हर एक चीज़ को एंजॉय करती हूँ। उसके बाद जो है मैंने आज मेरा चाय पीने का मन था तो भाई मैंने चाय बना ली। चाय बना के और ये देखो मैंने आज मखाने खाने का मन था बिना फास्ट के, फिर ये खाए। और उसके बाद अब देखो मैं आपको फिज़िक्स का दिखा देती हूँ। और टाइम देखो साढ़े बारह का हो गया है, तो अब जो है सो जाते हैं। बाय बाय, गुड नाइट। सुबह उठेंगे टाइमली। ये मैंने पढ़ा था आज, मैंने आपको दिखा दिया है। So thank you for watching the vlog. Good night, take care.